हाय हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम है आदित्य और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आज हम Digitek का गोरिल्ला ट्राइपॉड देखने वाला है जो कि 12 इंच का आता है। मॉडल नंबर है DTR 260 GT। तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहे, फुल डिटेल में बताने की ट्राई करूंगा आप लोगों को, हर एंगल में हर वे में। चलो फिर वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, ये हमें 399 रुपीज़ का पड़ा है और इसका प्राइस यही चलता रहता है 400 के आसपास। और 2-4 दिन पहले मैंने DTR 200MT का भी रिव्यू डाला है, वो भी इसके जैसा ही छोटा ट्राइपॉड है। चलो फिर फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग स्टार्ट कर देता हूँ दोस्तों। 400 रुपये में with remote with mobile holder मुझे बहुत ही ज़्यादा वर्थ और वैल्यू फॉर मनी डील लगी। ये गोरिल्ला ट्राइपॉड की खासियत ये है कि आप इसको कहीं भी कैसे भी कोई भी वे में आराम से इससे आप वीडियो शूट कर सकते हो और इससे आप वीलॉगिंग भी कर सकते हो। देखो बॉक्स कुछ ऐसा दिख रहा है, येलो कलर का DV tripod. ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट और पोर्टेबल है। दोस्तों इस छोटे से ट्राइपॉड में बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं और ये बहुत सारे टाइप से बेंड हो सकता है। हाउएवर इसके ज़्यादा रिव्यूज़ नहीं दिखे मुझे, क्योंकि बहुत सारे ट्राइपॉड साथ में बिकते हैं तो सबका मिक्स होता है। तो मैंने सोचा चलो मंगा के हम ही देख लेते हैं कैसा आता है ये। 12 इंच की हाइट है दोस्तों, ये फुल्ली प्लास्टिक मेड है। इसके साथ रिमोट और मोबाइल होल्डर आ जाता है। और ये देखो, ये सारे इसके स्पेसिफिकेशंस है। ये 1 किलो जितना वेट लेगा मैक्सिमम, जैसे कि कॉम्पैक्ट कैमरास होते हैं अपना GoPro, mobile phones, उन सब के लिए काम करेगा। और यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग की डिटेल लिखी है, ये मेड इन चाइना है और इम्पोर्टेड वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है इसके ऊपर। चलो फिर फटाफट से इसको अनबॉक्स करके आप लोगों को बता देता हूँ, फिर सारे और दूसरे फीचर्स के बारे में बात करेंगे इसके। मैं सोच रहा हूँ दोस्तों, इसके पहले भी मैंने जो DTR 200MT वाला जो रिव्यू किया है ट्राइपॉड Digitek का ही, उन दोनों को मिलके कंपेयर करके वीडियो बनाऊँ तो ज़्यादा बेटर होगा। फ़िलहाल तो इसके ऊपर कंसंट्रेट करते हैं। ये देखो प्लास्टिक की पैकेजिंग में मिल जाता है और अंदर मोबाइल होल्डर है, रिमोट है और अपना ट्राइपॉड है और उसके ऊपर ही उसका जो हेड होता है वो ही लगा हुआ है। फटाफट थैली के बाहर निकाल देता हूँ। मोबाइल होल्डर वही सेम आया है जो DTR 200MT के साथ आया था। बहुत बढ़िया क्वालिटी है दोस्तों मोबाइल के इसके होल्डर की। तो ये देखो, ये रहा हमारा ट्राइपॉड, फुल्ली प्लास्टिक मेड है। ऐसा बोला जाता है कि ये ABS plastic का बनाया हुआ है, हाई क्वालिटी का, बट फ्रैंकली स्पीकिंग उतना भी हाई क्वालिटी नहीं है जितना कंपनी ने लिखा है। अब ये तो यूज़ करने के बाद में पता चलेगा कि कितना चलेगा। वैसे तो लग अच्छा ही रहा है हाथ में पकड़ने पे, फर्स्ट इंप्रेशन तो बहुत अच्छा लग रहा है। नीचे जो इसके लेग्स दिए वो रबर बेस दिए ताकि वो स्टेबल रहे जब ज़मीन पे रहे। अब कितने स्टेबल रहेंगे वो तो पता नहीं, ये तो अनबॉक्सिंग है, फर्स्ट इंप्रेशन है। ये शायद मेटल है और बाकी पूरा प्लास्टिक और रबर को मिलके बना हुआ है ये ट्राइपॉड। ये गोरिल्ला ट्राइपॉड है, पाइप वगैरह पे भी कोई भी फोल्डिंग वाली प्लेस पे होगी ना उस पर आराम से चिपक जाता है और अपन आराम से अपनी फोटोग्राफी या फिर वीडियोग्राफी जैसे चाहिए अपन वैसे शॉट्स ले सकते हैं। ये आज से नहीं है, बहुत सालों से, 4-5 सालों से तो मैं ही देख रहा हूँ, बट अपने यहाँ पे थोड़ा सा कम बिकता है और थोड़ा सा मतलब कम अवेलेबल होता है। लेकिन अभी मैं कुछ देख रहा हूँ कुछ ज़्यादा ही बिकने लगा है ये वाला ट्राइपॉड। और ये देखो, ये रिलीज प्लेट के लिए बटन दिया गया, बस इसको प्रेस करेंगे और ये प्लेट बाहर आ जाती है। कितना मस्त दिया है ना, एकदम कॉम्पैक्ट। इसकी भी क्वालिटी ठीक ठाक ही है, नॉर्मल सा प्लास्टिक यूज़ किया गया है, हल्की क्वालिटी का, कुछ इतना खास भी नहीं है, बट आराम से रखोगे तो आराम से चल जाएगा दोस्तों। और मैं बता दूं, ये ट्राइपॉड मैं नहीं, मेरा फ्रेंड यूज़ करने वाला है, उसके लिए मंगाया है मैंने। उसने मेरा छोटा वाला ट्राइपॉड देखा तो उसका मन हुआ दूसरा ट्राइपॉड लेने के लिए, तो मेरी नज़र इस पे थी तो मैंने ये भी उसको रेकमेंड कर दिया और ये उसको पसंद आया। अच्छी डील है ना, 400 रुपये में रिमोट मिल रहा है, मोबाइल होल्डर मिल रहा है, ट्राइपॉड मिल रहा है, और क्या चाहिए। अगर ट्राइपॉड टूट गया तो मोबाइल होल्डर काम ही आने वाला है और रिमोट तो फोटो शटर के लिए काम आएगा ही। ये जो मोबाइल होल्डर है, आप इसको ऐसे स्ट्रेट भी लगा सकते हो और नॉर्मली अपन जैसे लगाते हैं वैसे भी लगा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है लगाना दोस्तों, जैसे नॉर्मल लगता है वैसे ही लग जाता है। मैं नॉर्मली लगा के बताता हूँ क्योंकि मोस्टली लोग वैसे ही यूज़ करने वाले हैं। और ये देखो, ये जो मोबाइल होल्डर है इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया और बहुत ज़्यादा लॉन्ग लाइफ चलेगा। इसमें आराम से बड़े बड़े मोबाइल भी आराम से बैठ जाएंगे आपके। आप इसको टिल्ट भी कर सकते हो अपने हिसाब से। प्लास्टिक मेड ही है मोबाइल होल्डर, बट बहुत बढ़िया क्वालिटी का मोबाइल होल्डर है दोस्तों। और मैं Digitek का ही ट्राइपॉड यूज़ करता हूँ मेरे सारे वीडियो शूट करने के लिए। देखो, ये चिंटू सा रिमोट मिल जाता है, हाइला उल्टा है रिमोट, अभी फोकस किया तब पता चला। ऊपर वाला iOS के लिए मिलता है, नीचे वाला एंड्रॉयड के लिए मिलता है। एकदम छोटा सा रिमोट दिया गया है कॉम्पैक्ट का, कितना चलेगा पता नहीं, बट ये भी ठीक ठाक प्लास्टिक क्वालिटी का दिया है। बैटरी पे चलेगा रिमोट, पीछे से खुलता है, बैटरी चेंज कर सकते हैं। अब बैटरी बाहर मिलेगी कि नहीं पता नहीं दोस्तों। ये देखो, ये वाली कुछ बैटरी दी गई है, इसमें आप मॉडल नंबर वगैरह देख के ले सकते हो इसका। अगर 6 महीना भी चल गया तो मुझे लगता है पैसा वसूल हो जाएगा अपना, क्योंकि 400 रुपये में 3 चीज़ें मिल रही है आपको, मोबाइल होल्डर, ट्राइपॉड और रिमोट। रिमोट की क्वालिटी ओके ओके लग रही है, रिमोट की क्वालिटी बेटर हो सकती थी मुझे लगता है ये प्राइस पॉइंट पे। बट हाँ, अगर हम सिर्फ रिमोट लेने जाते हैं तो वो भी 200 के आसपास आता है, मैंने अमेज़ॉन के ऊपर चेक किया था।
छोटा सा एकदम छुटकू सा रिमोट है, कहीं भी आ जाएगा, पोर्टेबल है, आप इसे पॉकेट में लेके भी घूम सकते हो। अब एक बार रिमोट को चालू करके देख लेते हैं चल रहा है कि नहीं, हम भी तो ज़रा देखें। ये देखो ऑन किया तो फटाफट ऑन हो गया, लाइट ब्लिंक करने लगी। इसको ब्लूटूथ जैसे पेयर करते हैं वैसे ही पेयर करना होता है। ये देखो ब्लूटूथ ऑन करके मैंने रखा हुआ है। और ये देखो चलो ढूंढते हैं इसको। ये देखो दिखा रहा है सन पैक नाम है इसका। फटाफट पेयर कर लेते हैं, फिर मैं आपको एक छोटा सा फ़ोटो खींच के बता देता हूँ सैम्पल की इसे कैसे ऑपरेट करना है। कुछ नहीं करना है दोस्तों, बस कैमरा ऑन करना है और शटर बटन दबाना है और फ़ोटो खिंच जाती है। बता देता हूँ, देखो बहुत ज़्यादा सिंपल है। देखो कनेक्टेड है, पेयर्ड है, बस ये बटन दबाया एंड्रॉयड वाला और बस हो गया क्लिक। और बटन दबाता है तब क्लिक क्लिक चुटकी जैसी आवाज़ आती है, बस वो थोड़ा इरिटेटिंग है। चलो तो फ़ोटो तो खिंच गई, अब वीडियो वाला भी चेक कर लेते हैं वीडियो चलता है कि नहीं। देखो बटन दबाया, ओके चालू हो गया। हाँ वीडियो चलता है। वापस बटन दबाऊंगा तब शायद स्टॉप भी हो जाएगा। ओके स्टॉप भी हो गया, तो मतलब आप इससे वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो। कितना डिस्टेंस कवर करेगा वो तो मुझे आइडिया नहीं है, मैंने ट्राई नहीं किया है, बट फ्यूचर में ज़रूर मैं ट्राई करूँगा दोस्तों। रिमोट का यूज़ होने के बाद उसे ऑफ़ करना मत भूलना, वरना बैटरी ख़त्म हो जाएगी, फिर मिलेगी कि नहीं पता नहीं दोस्तों। अब मैं फटाफट आपको मोबाइल होल्डर लगा के बता देता हूँ ट्राइपॉड पे। बहुत ज़्यादा सिंपल है दोस्तों, जैसे नॉर्मल लगता है वैसे ही लगाना होता है, बट हाँ हल्के हाथों से लगाना। आप इस ट्राइपॉड को 180 डिग्री तक रोटेट कर सकते हो। वैसे इसका वेट बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, तो ये कितना स्टेबल रहेगा एग्जैक्टली तो मैं नहीं कह पाऊँगा, बट हाँ अच्छा खासा चल जाएगा, काम निकल जाएगा मुझे लगता है। मेरे फ्रेंड ने इसे मूवीज़ देखने के लिए लिया है। मोबाइल लगा के बता देता हूँ ताकि आपको एकदम परफेक्ट डेमो मिल जाए कि ये कैसा काम करेगा। ये देखो ऐसे स्टेबल नहीं रह रहा है, बट मैं इसे दूसरे दूसरे एंगल में करता हूँ तो स्टेबल रह सकता है। वैसे ही आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करके रख सकते हो दोस्तों। प्राइस को अगर कंपेयर करूँ तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। वैसे मैं बता दूँ कि ये जो ट्राइपॉड है आजकल रोड पे भी बहुत मिलने लगा है, बट वो बहुत ज़्यादा अनब्रांडेड होते हैं और कितना क्या चलेंगे पता नहीं। और यहाँ पे आपको 7 डेज़ का रिप्लेसमेंट मिल जाता है अगर आप ऑनलाइन बाय करते हो तो। लेकिन जो रोड पे मिलते हैं उनके साथ रिमोट नहीं मिलता, मोबाइल होल्डर नहीं मिलता, सिर्फ ये ट्राइपॉड मिलता है। आपको मोबाइल होल्डर अलग से ख़रीदना पड़ता है। देखो दोस्तों मैं हर एंगल में इसको ट्राई कर रहा हूँ कि ये कैसे कैसे बैठ सकता है। ये पाइप पे भी आराम से बैठ सकता है, बट अभी पाइप मेरे पास है नहीं तो मैं वो आपको बता नहीं सकता। ये देखो फुल फोल्ड करके देखते हैं, नहीं नहीं ऐसे तो नहीं बैठेगा, ऐसे तो गिर जाएगा। मतलब इसको अपने को तीनों एंगल पे सपोर्ट देना पड़ता है तब जाके ये खड़ा होता है।
और काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है दोस्तों। अगर आपने इसको बराबर से खड़ा किया होगा तो वो आराम से स्टेबल रहता है, जल्दी से गिरता भी नहीं है, क्योंकि नीचे जो इसके लेग्स है वो रबर बेस के दिए गए हैं और आप इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। और देखो आप इसकी प्लेट को कितना इजीली निकाल सकते हो और आगे जाके वापस से वैसे लॉक कर सकते हो। जब तक आप वो निकालोगे नहीं वो निकलता नहीं है। एक इसका छोटा सा ना अपन स्टेबिलिटी वाला टेस्ट कर लेते हैं, इसको एकदम परफेक्टली एक बार खड़ा करके, वो भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, वरना पता चला लिया और हुआ ही नहीं तो। ये देखो मैं थोड़े थोड़े इसको जग देने की ट्राई कर रहा हूँ बट वो गिर नहीं रहा है। ऑब्वियसली आप इसे थोड़ा बहुत ज़ोर से मारोगे तो गिर ही जाएगा, बट ये उतना इम्पैक्ट लेने के लिए नहीं बना है। मैक्स वेट ये 1 किलो जितना लेगा, कॉम्पैक्ट कैमरास के लिए बना है, गोप्रो वगैरह के लिए। आप इससे आराम से ना वीलॉगिंग भी कर सकते हो, बहुत ज़्यादा सिंपल है दोस्तों। मैं इसे मेरी नई रिंग लाइट में शूट कर रहा हूँ, वो भी Digitek की है। देखो रिफ्लेक्शन में दिख रहा है, उससे कुछ वीडियो में इफेक्ट आ रहा है कि नहीं, क्लैरिटी कैसी आ रही है वो भी मुझे बताओ। वीलॉगिंग करने में भी इससे बहुत मज़ा आएगा। आप अपने हिसाब से एंगल से एडजस्ट कर सकते हो, 180 डिग्री तक घूम जाता है। देख सकते हो मैं इसे कितना रफली हैंडल कर रहा हूँ। एज if now तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा चल रहा है, लॉन्ग टर्म में अब पता चलेगा कैसा चलेगा। दोस्तों अगर आप भी इस ट्राइपॉड को बाय करना चाहते हो तो buying link डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, आप चेकआउट कर सकते हो। आपकी कोई भी क्वेरी क्वेश्चन कुछ भी हो मुझे नीचे कमेंट करके बता दो, मैं जल्द से जल्द आप लोगों को रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसे थम्स अप बटन दे दीजिए, वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है। दोस्तों चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पुराने सब्सक्राइबर हो तो thank you so much. दोस्तों मेरे चैनल पे और बहुत सारे वीडियोस है, वो भी जाके चेकआउट कर लो, शायद आप लोगों को पसंद आ जाए। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। God bless you, thank you so much for watching, bye bye.